सो, दोस्तों मैं आज के इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि Bina ATM Card Ke जो है आप upi pin कैसे आप सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप सभी को मालूम होगा कि अगर आप जो है फ़ोन पे या गूगल पे या पेटीएम या अमेजोन पे में आप बैंक अकाउंट ऐड करेंगे और उसके बाद जो है आप यूपीआई से पैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो आपसे जो है upi pin मांगा जाएगा, तभी जो है आप किसी भी यूपीआई ऐप से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ कि आप सभी को पता होगा कि अगर आप गूगल पे या फ़ोन पे या अमेजोन पे में आप बैंक अकाउंट ऐड करके upi pin set करते होंगे तो आपसे जो है ATM Card का डिटेल मांगा जाता है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि आप Bina ATM Card Ke UPI pin कैसे सेट कर सकते हैं। अगर आप जो है फ़ोन पे में बैंक अकाउंट को ऐड करते हैं और आप upi pin set करते हैं तो आपको ATM Card का डिटेल का ज़रूरत पड़ता है। लेकिन मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ कि Bina ATM Card Ke जो है आप upi pin कैसे सेट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले जो है आपको फ़ोन पे एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे ओपन करना है। जैसे आप ओपन करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, लेफ्ट साइड में जो प्रोफाइल का आइकन दिख जाएगा इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऐड बैंक अकाउंट, तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे काफ़ी सारे बैंक का नाम आ जाता है तो आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है कि आपका जो है बैंक अकाउंट किस बैंक का है, आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। नहीं तो आप यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे सर्च का ऑप्शन मिल जाता है। तो मैं यहाँ पे जो है इस बैंक को यहाँ पे हम ऐड करता हूँ। चलिए मैं स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ऐड करता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं बैंक अकाउंट ऐड हो रहा है, लेकिन आपको जो है फ़ोन पे एप्लीकेशन के अंदर फर्स्ट टाइम बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे तो आपको upi pin set करना होगा, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सेट upi pin का ऑप्शन आ चुका है। जैसे कि मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ATM Card का जो है डिटेल मांग रहा है। ATM Card का जो है लास्ट का सिक्स डिजिट और एक्सपायरी मंथ और एक्सपायरी ईयर मांग रहा है। मैं आपको बता दूं कि अगर आप फ़ोन पे से जो है किसी को पैसे ट्रांसफ़र करेंगे तो आपसे upi pin मांगा जाएगा और upi pin set करने के लिए ATM Card का ज़रूरत पड़ता है। लेकिन आप Bina ATM Card Ke upi pin कैसे सेट करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, इसलिए जो है आप वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, तो आपको सीधे बैक चले आना है। उसके बाद जो है आपको अपने मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है भीम। जैसे ही आप भीम सर्च करेंगे तो आपको जो है भीम का ऑफिशियली ऐप आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को सबसे पहले डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ओपन पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले पासकोड डाल देना है। जो पासकोड आप सेट करेंगे वो आपको यहाँ पे डाल देना है। फर्स्ट टाइम आप जो है इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपको पासकोड डालने का ऑप्शन मिल जाएगा कि कौन से पासकोड आप रखना चाहते हैं। तो आपको यहाँ पे पासकोड डाल देना, जो पासकोड आप सेट किए होंगे। पासकोड डालने के बाद जो है ऑटोमेटिक यहाँ पे जो है लॉगिन हो जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पे जो है आप इस एप्लीकेशन के अंदर साइन इन हो जाएंगे, जो कि आपको इस एप्लीकेशन का इंटरफेस आपको कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले एक ऑप्शन मिल जाएगा, देख सकते हैं इस पर आपको क्लिक करना है, जो कि पहले से मैं ऑलरेडी बैंक अकाउंट को ऐड कर रखा हूँ। तो आपको इस पर क्लिक करना है और जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको राइट साइड में प्लस का आइकन दिख जाएगा। चलिए मैं यहाँ पे हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, देख सकते हैं प्लस का आइकन दिख जाएगा। इस पर क्लिक करके आपको सबसे पहले बैंक अकाउंट को ऐड करना है। जैसे कि अगर आप किसी भी यूपीआई में, जैसे कि फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम में आप किसी भी बैंक अकाउंट को ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है कि कौन से बैंक अकाउंट आप ऐड कर रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे मैं स्टेट बैंक सर्च कर लेता हूँ, देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया आ चुका है, देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले बैंक अकाउंट को ऐड कर लेना है, जो कि मैं पहले से ऑलरेडी एक बैंक अकाउंट को ऐड कर रखा हूं। तो हम इस पर क्लिक करते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे ऑप्शन है, इस पर क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट टाइम जो है आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेट यूपीआई पिन का, जो कि पहले से यूपीआई पिन हम सेट कर रखे हैं। तो फॉरगेट यूपीआई पिन का ऑप्शन आ रहा है, तो चाहे आप सेट यूपीआई पे क्लिक करें चाहे फॉरगेट यूपीआई पे क्लिक करें, दोनों में सेम प्रोसेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे फॉरगेट यूपीआई पिन पे क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन मिल जाएगा, पहला ऑप्शन मिल जाएगा डेबिट कार्ड और दूसरा ऑप्शन मिल जाएगा आधार नंबर। यानी कि आपको मैं बता दूं, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन दिख रहा है। तो अगर आप यूपीआई पिन सेट करना चाहते हैं और आपके पास डेबिट कार्ड नहीं है तो आपको जो है ये ऑप्शन को सिलेक्ट करना है आधार नंबर। चलिए मैं इस पर क्लिक करता हूँ। उसके बाद आपको प्रोसीड और फिर एक्सेप्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप एक्सेप्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है आधार कार्ड का देख सकते हैं स्टार्टिंग का जो है छः डिजिट डालने का ऑप्शन मिल जाता है। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है create four digit UPI pin using Aadhaar details, यानी कि जो है आपको आधार कार्ड की डिटेल्स से जो है आपको यहाँ पे यूपीआई पिन सेट कर लेना है, जो कि आप यहाँ पे लैब देख सकते हैं कि आधार नंबर का ऑप्शन मिल जाता है और आप आधार नंबर से यूपीआई पिन सेट कर सकते हैं। अगर आपके पास ATM Card नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, बस आपके बैंक अकाउंट में आधार कार्ड लिंक होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं आधार कार्ड का जो है ऑप्शन आ जाता है, तो आपको जो है आधार कार्ड का स्टार्टिंग का छः डिजिट डाल देना है। उसके बाद जैसे ही आप छः डिजिट डाल के नेक्स्ट करेंगे तो ऑटोमेटिक यहाँ पे नेक्स्ट हो जाएगा और उसके बाद जो है ओटीपी डालने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी रिसीव हो जाएगा और ओटीपी डालकर जैसे सबमिट पे क्लिक कर देंगे तो आपको यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यूपीआई पिन सेट कर लेना है इस एप्लीकेशन के थ्रू, जो कि यहाँ पे बिना ATM Card से जो है इस एप्लीकेशन में यूपीआई पिन सेट हो जाता है। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको जो फिर से फ़ोन पे एप्लीकेशन को ओपन करना है और जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पे जो है एक ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे कि चलिए मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पे जो है जैसे ही आपका बैंक अकाउंट ऐड हो जाएगा तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा रिसेट का, देख सकते हैं चेंज का ऑप्शन मिल जाएगा और यहाँ पे रिसेट का ऑप्शन मिल जाएगा और सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन नहीं मिलेगा। यानी कि जो आप यूपीआई पिन सेट कर लेंगे तो यहाँ पे जो है आपको सेट यूपीआई पिन का ऑप्शन नहीं मिलेगा, रिसेट और चेंज का मिलेगा। अगर आप भीम एप्लीकेशन के अंदर यूपीआई पिन सेट कर लेते हैं आधार नंबर से तो आप किसी भी यूपीआई में आप बैंक अकाउंट को ऐड करेंगे, जैसे कि गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम या अमेजॉन पे में, तो आपसे यूपीआई पिन सेट करने का ऑप्शन नहीं मांगा जाएगा और आपका जो है बैंक अकाउंट सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा और आप जो है यूपीआई पिन से जो है आप पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से आप जो है देख सकते हैं टू बैंक अकाउंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके जो है आप बैंक अकाउंट नंबर में पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके जो है फ़ोनपे मोबाइल नंबर से आप पैसे ट्रांसफर कर सकते हैं। सो इस तरीके से जो है आप bina ATM Card Ke UPI pin set कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, comment कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, bye.